गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, हमने हिंदी में बड़ी ई की मात्रा पढ़ ली है और आज हम ऊ की मात्रा पढ़ेंगे, छोटे ऊ की मात्रा। बच्चों, ये देखिए, ये क्या है? ये ऊ है, ऊ से उल्लू, ठीक है। और बच्चों, ये देखिए, ये छोटे ऊ की मात्रा है। बच्चों, सबसे पहले आपको इस मात्रा को पहचानना है। ये मात्रा छोटे ऊ की है और ये मात्रा हमेशा व्यंजन के नीचे लगती है, ठीक है। जैसे बच्चों, ये क्या है? ये क है। क्या है? क। अभी हम इसमें छोटे ऊ की मात्रा लगाएंगे। तो बेटा, सबसे पहले आपको ये देखना है कि ये ऊ की मात्रा कहाँ लगेगी। ये हमेशा व्यंजन के नीचे लगती है। जैसे बच्चों, ये क है। क्या है? क। अभी हमें इसमें छोटे ऊ की मात्रा लगानी है। तो बच्चों, क में छोटे ऊ की मात्रा ऐसे लगेगी। तो बेटा, देखा आपने, क के नीचे मात्रा लगी है। और अब हम इसका उच्चारण कैसे करेंगे? इसको हम कैसे बोलेंगे? इसे हम बोलेंगे कु, ठीक है। बच्चों, इसे बोलते समय जो हमारी आवाज़ है, हमारी ध्वनि है, वो छोटी होगी, ठीक है। ऐसे ही बच्चों, ख, ख में छोटे ऊ की मात्रा लगाओगे तो क्या बनेगा? खु। और ऐसे ही बच्चों, ग, ग में छोटे ऊ की मात्रा लगाओगे तो क्या बनेगा? गु, ठीक है बच्चों। तो बेटा, आज आपको क से स्र तक सभी व्यंजनों में छोटे ऊ की मात्रा लगानी है। और बच्चों, ये मात्रा सभी व्यंजनों के नीचे लगेगी, केवल र, र को छोड़कर। र में छोटे ऊ की मात्रा और बड़े ऊ की मात्रा ऐसे लगेगी, जैसे अभी आपको दिखाई दे रही होगी। र में ऊ की मात्रा नीचे नहीं लगेगी। तो बेटा, आपको इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। तो बेटा, आज आपको क से श्र तक सभी व्यंजनों में छोटे ऊ की मात्रा लगानी है और इनका उच्चारण करना है। आपको इनको बोल बोल कर देखना है, पढ़ना है, ठीक है। तो बेटा, मिलते हैं मंडे को, तब तक के लिए thank you and bye bye kids.